कि नमस्कार सांथियों उमीद करता हूं कि आप सभी ठीक ठाक होंगे पढ़ाय लिखाई बढ़िया चल रही आज की क्लास में हम देखेंगे विन का भाग करना इसके पीछे की क्लास में आपने बहुत कुछ पढ़ लिया 16 बी नंबर क्लास है 16 का भी नंबर ठीक है पूरा क्ल में दो भिन दिखेंगे आपको पहले वाले को पकड़ना और ऐसे प्यार फे नीचे लिख लेना है ठीक है कुछ भी सोर नहीं करना बस ऐसे लिख लेना और कुछ नहीं करना ठीक उसके बाद भाग की जगह पे आप गुड़ा का चिन लगाओगे अब ध्यान रखना यह जो अब इनको सरल कर लो आप अगर कर पाओ तो ठीक है सरल कर लो अच्छा लगेगा और आफान भी रहेगा बताओं कैसे देखो यह पंदरा एककम पंदरा और डिवाइड होगा क्या देखो एक बार दो चाबर जाएगा ना 15,6 यह 4 है और यह 7 आजाएगा तो बच्चा अगर ध्यान दो इसमें 1 बचा 1 बचा 6 और 7 बचा अगर इनको फाइनल में हल करोगे तो 6 वंजा 6,7 वंजा 7,6 अबान 7 आएगा मुझे comment में ये बताना कि ये proper fraction है या improper fraction है हिंदी में 6 बटा 7 उचित भिन्न है कि अनुचित भिन्न है बताना ठीक है पक्का बता लोगे न आगे बढ़ जाओं मैं ठीक है चलो इसी में थोड़ा अफ़ा जगा adjustment करते हुए मैं इसको आगे बढ़ाता हूँ ये side में गया अरे बबाई ये शल भाईया ready चलो आगला देख लो इसको कैसे करेंगे पहले first fraction को पूरी full इज़्जत के फाथ लिखेंगे गुड़ा का चिन लगाएंगे भाग की जगा पर ये fraction पलट जाएगा याद रखना हर एक सवाल में नीचे का ऊपर ऊपर का नीचे हो जाएगा जिनका खोपड़ा ऊपर है उनका नीचे हो जाएगा पैर ऊपर हो जाएगा ठीक है डन समझ रहो अब क्या करोगे भाईया देखना कैसे इनका इनका कोई रिलेफन है क्या हाँ इनका एक गुप चुप रिलेफन तुम्हें खुद है दिख रहा है या इनका इनका भी देखो अगर हो जाए तो कैसे भी करकन को डिबाइड कर दो जो भी सरल हो सके जिससे गुड़ा करने पर छोटा हो जाए हम चाहें दिनको ऐसे ऐसे भी डिबाइड कर सकते हैं ऐसे ऐसे भी लेकिन हमें ऐसे ज्यादा अच्छा लग रहा है तिर्चा वाले में काहे को एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा आफान है और चार एकम चार चा होता है होता है अब यहां पर देखो प्यारे बच्चा तो क्या है छे और तीन यह एक चीज और हो सकता है पता है क्या देखो तुम्हें थोड़ा फास समझाने के लिए लाइन और लिख दिया यह आई से भी हो जाएगा तो फाइनल में सिर्फ दूई आएगा है ना कोई डाउट किसी को तो मुझे बता दो नहीं बढ़ी हमास जबर जस चल रहा है मुझे देखना पड़ता है कहीं लाइक तो नहीं कर रहा है नहीं तो मैरा खोबड़ा आयए फिर रुका हो वीडियो चल रहा हो फिर पिर जानी रहो क्या होता है चलो तो इसमें आज फ्रेक्शन लिख लो भाग की जगह पर मल्टीपल का साइन लगा दो ठीक है ऐसे गुड़ा इसको पलड़ दो नीचे जो है उनको उपर भेज दो उपर जो है उनको नीचे भेज दो उपर का मतलब हुआ उपर नहीं यहां क्यों भीने चेंज करना बस ठीक है चलो अब सतर 1585 होता है तुम्हें पता है 38 का इससे कोई संबंध है क्या देखो अभी मैं बहुत आसान फ्रेक्शन लिखाऊंगा ऐसे हर एक फ्रेक्शन में नहीं हो जाएगा अई से तिर्चा में रिचा करके काट्पिट लेंगे वह में सब में नहीं होगा वह भी बताऊंगा लेकिन स तो वैसे क्या है पहले इसकी लट तो लग वाओ गडित पढ़ने की फिर देखो तुम बड़े-बड़े सवाल करोगे बिल्कुल पागल हो जाओगे मतलब पढ़ाई में वैसे वाला नहीं तो अन्टिस का देखो इससे क्या संबंध है तीस दूना साठ आठ दूना सोला सा है एक फाइनल में यहां पर आकर देखो एक आया था यहां पर यहां पर एक आया था यहनिंए पाँज बड़ा दो आएगा इसको कुछ मत करो ऐसे चोड़ो मुझे यह बताऊ यह प्रविक्षन कोंन्न को क्या करना है इस दन अगे बढ़ों चलो देखो इंको कैसे करोगे बहुत आसान है इनको क्या करना है सिंपल में लिख लेना है एक लिख लेना एक टॉपिक खतम छोटी सी वीडियो में आपको बहुत कुछ मिल जाए ठीक है तो यह होमवर्क है आप सभी के लिए आप इनको करोगे नेक्ट क्लास में मैं यह सब करवा दूंगा अगर आपको दिक्कत नहीं है ठीक है समझ रहे हो ना जरूरी है प्रैक्टिस भी जरूरी है कि नहीं आपको कोशिस करना चाहिए ना मैं ही सब कर ल आपको मिलता रहेगा लेकिन लाइक और सेयर जरूर करना यह आपकी जिम्मेदारी है और आपका कत्तब भी है